हेलो फ्रेंड्स मैं प्रीटी आदब स्वागत करती हूँ आपका हमारी एक और नई वीडियो में भागतोर भरी जिन्दकी में महिलाओं को अलग-अलग तरीकिये से सारी दिक और मानसिक समस्याओं से जूजना पड़ता है कभी पारिवारी जिम्मेदारियां तो कभी काम का प्रेशर ऐसे में तनाफ होना आम बात है और कई मामलों में इन तनाफ का असर प्रिगनेंसी में भी देखने को मिलता है अगर हम एक अध्यन की बात माने तो लगबग 30% महिलाओं का मिस्कैरिज तब हो जाता है जब उन्हें पता भी नहीं चलता है कि वो प्रेगनेंट थी वही 15% महिलाओं का मिस्कैरिज प्रेगनेंसी के 15 हफतों के भीतर हो जाता है ऐसे में ये जानना बहुत जरूरी है कि मिस्कैरिज के सिंटम्स क्या होते है तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मिस्कैरिज होने से पहले आपको कौन-कौन से सिंटम्स दिखाई देते हैं ताकि समय रहते आप अपमें प्रेगनेंसी को बचा सकें तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, इसके अलावा मुझसे परसनली बात करने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आप मुझे डियाइम कर सकते हैं, और लिंक नीचे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, चलिए अब बात क करते हैं कि मिस्कैरिज होने के सिंटम्स क्या होती हैं, तो इसमें सबसे पहला सिंटम्स है ब्लीजिंग होना, ब्लीजिंग होना मिस्कैरिज होने का सबसे आम लक्षन होता है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि हर ब्लीजिंग का मतलब मिस्कैरिज ही हो, अक्सर करके प्रिग् के साथ एठन हो रही है या फिर आपको भूरे रंग का खोन या फिर गहरे रंग का खोन दिखाई दे रहा है तो ये खत्रे का भी संकेत होता है ऐसे में आपको जॉक्टर से तुरंत मिलना चाहिए मिस्कैरिज के दूसरा रक्षन है बैक पेंट की समस्या अगर आपको पीट के निचले हिस्से में या फिर पैलवी केरिया में दर्द हो रहा है तो ये भी मिस्कैरिज की और इसारा करता है कई बार प्रिग्निन महिला को ये दर्द ऐसे भी हो जाता है लेकिन अगर आपको ये miscarriage होने के chances बढ़ गए हैं और तुरंत आपको डॉक्टर से संपर्ख करना चाहिए miscarriage का तीसरा लक्षन हो सकता है paid death वैसे तो pregnancy के दौरन महिलाओं को कई तरीके की परिशानियों से गुजनना पड़ता है कुछ महिलाओं को पूरे 9 महिने तक भी संकेत हो सकता है अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपको तुरंत के तुरंत डॉक्टर से बात करनी चाहिए उनसे मिल लेना चाहिए ताकि अगर किसी कारण से miscarriage हो रहा है तो उसको रोका जा सके miscarriage का चौता लक्षन है discharge होना pregnancy में white discharge होना एक normal सी बात है लेकिन किसी कारण से अगर ये बहुत जादा होने लगे या फिर इसमें से गंद आने लगे तो ये एक infection की तरफ संकेत करता है इसके अलावा अगर आपके private part में या फिर pelvic area के आसपास का जो area है उसमें pressure महसूस होने लगी तो इसमें घपराने वाली कोई बात नहीं है लेकिन अगर ये दवाब हद से ज़्यादा महसूस होने लगे तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी गर्बा से ग्रीवा कमचूर हो रही है ऐसे में miscarriage होने के chances भढ़ जाते हैं तो अगर आपको भी हद से ज़्यादा दवाब महसूस हो रहा है आपनोई डॉक्टर से जरूर बात करे miscarriage का पांचवा और सबसे common symptom जो है वो है संकूचन वैसे तो pregnancy में महिलाओं को संकूचन होता ही रहता है और एक normal सी बात है और ये संकूचन ऐसा होता है जिसमें आपको दर्द नहीं होता या फिर ये irregular होता है यानि कि कभी-कभी अचानक से आपको संकूचन होने लगता है तो ये एक normal सी बात है लेकिन अगर आपको लगातार संकूचन हो रहा है आपको पेट में दर्द सा महसूस हो रहा है खिचाव फील हो रहा है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि आपको miscarriage का संकूचन शिरू हो गया है ऐसा होने पर आपको तुरण डॉक्टर से बात करनी चाहिए अब ऐसे भी miscarriage को रोकने के लिए कोई भी उपाय खास कारगर नहीं है लेकिन कुछ साफदानिया जरूर है जो आपको pregnancy के दोरान रखनी चाहिए जिसकी उपर हमने पहले ही एक वीडियो बना रखी है जिसका लिंक उपर आई-कार्ड में और नीचे description में दिया गया है आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं उमीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें अपने friends के साथ share करें हमारे इस चैनल को subscribe करना बिल्कुल न भूले ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की जानकारी मिलती रहे अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते है या फिर मुझे Instagram पर DM करें मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपके सभी सवालों के जवाब दी सकूँ चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए खुस रही है स्वस्त रही है